नमस्कार दोस्तों, फिर से आप सभी के पास मैथमेटिक्स के कुछ important question लेकर हम आपके पास ज़बरदस्त तरीके से हाजिर हो चुके हैं। आज की इस Video में हम बताएंगे मैथमेटिक्स के कौन-कौन से important question हैं जो कि आप सभी के एग्जामिनेशन में पूछने की संभावना है। दोस्तों एक बात बता दें, हम वही क्वेश्चन को आपके सामने प्रदर्शित करते हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आने वाली होती। आलतू फालतू क्वेश्चन हम बिल्कुल भी नहीं प्रदर्शित करते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारे ऊपर आप सभी बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं, जिसके कारण हम चाहते हैं कि वही क्वेश्चन आपके सामने रखें जो आपके एग्जामिनेशन में आएंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। तो आज का सेक्शन में है किसी संख्या का दो तिहाई मूल संख्या से दस कम है। कितने हैं दोस्तों? मूल संख्या से दस कम है, तो वो संख्या क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर बता दें कि मूल संख्या अगर हम एक मानते हैं, मूल संख्या अगर हम एक मानते हैं तो कहा जा रहा है इसमें, इसमें कहा जा रहा है कि किसी संख्या का, तो संख्या हम एक माने, एक का दो तिहाई, तो एक का दो तिहाई कितना होगा दोस्तों? कोई मूल संख्या है, मूल संख्या हम एक माने और इसका, इसका दो तिहाई, तो दो तिहाई होगा तो दो तिहाई ये हो जाएगा, से मूल संख्या से कितना कम है? दस कम है, यानी कि बराबर कितने हो जाएंगे दोस्तों? दस, और इन दोनों के बीच में हो जाएंगे माइनस। आपको बोले थे कम बोले चाहे अधिक बोले, ऑलवेज यहाँ पर क्या होते हैं? माइनस होते हैं। अब इसको सॉल्यूशन करेंगे, वैल्यू आपका निकल जाएगा। तो इसको एलसीएम लेंगे तो तीन माइनस दो बराबर कितने हो जाए? एक, यानी कि एक बटा तीन बराबर कितने हो जाएंगे? दस। क्रॉस गुना करेंगे तो एक बराबर कितने हो जाएंगे दोस्तों? तीस। यही आपका क्या है सही आंसर। वो संख्या क्या है आपका तीस है, ऑप्शन नंबर टू आपका मैच हो गया। यानी कि दोस्तों वो संख्या क्या है? वो संख्या तीस है जिसका दो तिहाई करने पर मूल संख्या कितना आएगा दोस्तों? दस आपका आ जाएगा। है ना, काफ़ी गजब का ट्रिक दोस्तों, बहुत इजी है। आइए यहाँ पर और कुछ क्वेश्चन देखते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है और आपके एग्जामिनेशन में पूछेंगे ही पूछेंगे। तो यहाँ पर वही क्वेश्चन हम करवाते हैं। तो चलिए यहाँ पर next क्वेश्चन आ चुके, लिखे गए one plus two minus three plus one plus two plus minus three, तो डॉट डॉट का योग चालीस पदों तक क्या होगा? मतलब कि जैसे दोस्तों एक पद, दो पद, तीन, चार, पाँच, छः, सात, नौ, दस, इस तरह से जाइए और चालीसवां पद तक क्या होगा उसको पूरा को सबको जोड़िए और जोड़कर आप हमें बताइए। तो दोस्तों यहाँ से देखिए एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन कहा जा रहा है, यानी कि अगर इन सभी का अगर हम सॉल्यूशन निकालेंगे तो एक और दो तीन, तीन में तीन चला जाएगा तो वैल्यू कितना हो जाएगा? जीरो।
उसके बाद यहाँ से यहाँ तक भी निकालते हैं तो इसका भी वैल्यू जीरो, यहाँ से यहाँ भी वैल्यू निकालते हैं तो जीरो, यानी कि कह सकते हैं हर तीन पद का योग क्या होता है, जीरो। यानी कि दोस्तों कह सकते हैं कि तीन पदों का योग, तीन पदों का योग बराबर कितना हो रहा है दोस्तों, हो रहा है जीरो। तो उसी प्रकार से छः पद का भी जीरो, नौ पद का भी जीरो, इस तरह से करके अगर दोस्तों अगर हम थर्टी नाइन पद तक भी अगर हम चले जाते हैं तो भी हमारा क्या मिलेगा दोस्तों, जीरो मिलेगा। अब जैसे थर्टी नाइन के पास जाएंगे वैसे दोस्तों चालीसवां पद आएगा, यानी चालीसवां पद का योग क्या होगा, थर्टी नाइनवां पद, यानी थर्टी नाइनवां पद, पद प्लस एक, क्योंकि तीन के बाद एक जुड़ेगा दोस्तों तो थर्टी नाइनवां पद में जीरो है और एक होगा चालीसवां पद में, यानी एक होगा क्या होगा चालीसवां पद में। तो इन दोनों को अगर आपस में जोड़ते हैं तो कितना आता है दोस्तों, एक आता है। यही आपका क्या है, सही रिजल्ट है, यानी ऑप्शंस नंबर टू आपका बिल्कुल भी सही जवाब है ना। काफ़ी गजब का ट्रिक है दोस्तों, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ देख कर ही हम लोग आंसर को क्लिक करते हैं। आइए कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। अगली क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुके हैं। लिखे गए यहाँ पर ए बी बराबर सात अनुपात नौ तथा बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात पाँच हो तो ए बी सी का मान ज्ञात करें। ए बी सी का मान ज्ञात करने के लिए कैसे निकालेंगे ये ये ट्रिक सीखे। वैसे तो दोस्तों निकालने का बहुत अनेकों अनेक तरीका है, लेकिन जो सबसे आसान तरीका है वही तरीका हम यहाँ पर आपके पास प्रदर्शित करेंगे। अब यहाँ पर देखिए इन दोनों में कौन सा कॉमन है, तो कॉमन क्या है दोस्तों, बी कॉमन है। क्या कॉमन है दोस्तों, बी कॉमन है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा यह क्या है, बी कॉमन यहाँ पर दिया गया, यानी अगर इसको अगर अच्छा से लिखना चाहते हैं तो ए अनुपात बी और सात अनुपात नौ, फिर इसमें है बी अनुपात सी और तीन अनुपात कितना है पाँच, जिसमें से बी बी कॉमन है। तो बी बी कॉमन है तो दोस्तों यहाँ पर नौ है और यहाँ पर तीन है, तो इसको भी नौ बनाने के लिए किस संख्या से गुना कर देंगे ताकि नौ बन जाए। तो इस संख्या को हमको मल्टीप्लाई करने होंगे तीन से, तो तीन तिहाई कितने हो जाएंगे नौ। जब एक भाई को यहाँ पर गुना करेंगे तो दूसरा भाई भी चुपचाप नहीं बैठेगा, दूसरा भाई भी बोलेगा कि हमको भी गुना करो, इसको क्यों गुना किए। तो जिस संख्या से इसको गुना करेंगे उसी संख्या से फिर से इसको भी गुना करना पड़ेगा, यही इसका रेशियो का रूल से। तो यहाँ पर हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह, यानी कि दोस्तों हम कह सकते हैं ए का वैल्यू कितना होगा सात, बी का वैल्यू कितना होगा दोस्तों नौ, और सी का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों पंद्रह। अगर ये कटेगा तो हम इसको क्या करेंगे, काट देंगे, और नहीं कटेगा तो हमारा यही आंसर हो जाएंगे। यानी कि इस प्रकार से हम कह सकते हैं सात अनुपात नौ अनुपात पंद्रह, जो ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल भी सही जवाब है, है ना दोस्तों। काफ़ी गजब का ट्रिक है। तो चलिए कुछ और क्वेश्चन दिखाते हैं और आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि कौन-कौन से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों स्क्रीन पर आ चुके हैं हमारा अगली क्वेश्चन। यहाँ पर लिखे गए हैं कि ए अनुपात बी बराबर पाँच अनुपात नौ, नौ सी अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन हो तो बी को कुल कितना प्रतिशत मिलेगा। याद देखिएगा इसमें परसेंटेज पूछा गया है, तो सबसे पहले सभी को एक लाइन में खड़ा करना पड़ेगा। तो एक लाइन में खड़ा करने के लिए दोस्तों यहाँ पर देखिए बी बी यहाँ पर कॉमन है, तो हम क्या करें, इन दोनों बी को कॉमन है, यहाँ देख पा रहे हैं दोस्तों दोनों बी कॉमन है, तो यहाँ पर किस संख्या से बी का वैल्यू यहाँ पर नाइन है और बी का वैल्यू यहाँ पर कितना है तीन है, तो इसको हम क्या करेंगे तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो तीन तीन नौ हो जाएगा, तो यहाँ भी बी का वैल्यू नौ हो जाएगा। अब आपको अभी थोड़ी देर पहले समझाएं कि जब किसी एक को गुना करते हैं तो दूसरा को भी गुना करना अनिवार्य होता है। यानी कि दोस्तों इस प्रकार से हम कह सकते हैं ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर हो जाएगा, ए का वैल्यू कितना पाँच, बी का वैल्यू हमारा कितना हो जाएगा नौ और सी का वैल्यू दोस्तों हो जाएगा छः। यानी ए बी और सी का मान हमारा ज्ञात हो चुका। अब इसमें पूछा जा रहा बी को कुल का, कुल का यानी इस कुल का कितना प्रतिशत मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर तीन प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है। क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, तीन टाइप का यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। क्या क्या पूछा जा सकता है इसके विषय में समझिए कि सबसे पहले जो है यदि आपको कुल धन दे दिया जाए, याद रखिए कुल धन दे दिया जाए यानी कि कुल राशि दे दिया जाए और आपसे पूछेगा बी का हिस्सा, तो बी का हिस्सा निकालने के लिए क्या करेंगे, बी का जो अनुपात है नौ है और कुल यहाँ पर जोड़ लीजिए पाँच प्लस नौ प्लस छः, सभी को जोड़ेंगे तो कितना आएगा बीस आएगा। और यहाँ पर जो भी कुल राशि होगा उस राशि के साथ गुना कर दीजिए, आपका रिजल्ट आ जाएगा। ये क्या हुआ, पहला टाइप का पूछेगा। दूसरा टाइप क्या पूछ सकता है इसमें, कुल धन राशि कितना भाग है बी को मिलेगा, यानी कि कुल राशि दिया हुआ नहीं रहेगा, सिर्फ भाग पूछेगा। तो भाग पूछेगा तो बी का अनुपात कितना है दोस्तों नौ है, और कुल कितना है बीस है, तो नौ बटा बीस क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा। ये भाग पूछेगा, सिर्फ परसेंटेज नहीं पूछेगा बल्कि बल्कि जो है आपसे सिर्फ भाग पूछेगा। तो ये दूसरा टाइप है। और तीसरा टाइप में क्या पूछेगा दोस्तों, परसेंटेज पूछेगा, जो कि इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो परसेंटेज पूछा गया यानी कि कुल अगर आप हंड्रेड परसेंट मानते हैं, तो कुल अगर हंड्रेड परसेंट मानते हैं दोस्तों, तो नौ क्या हुआ आपका अनुपात है और टोटल कितना है बीस है, और कुल कितना माने हंड्रेड परसेंट माने, हम हंड्रेड परसेंट माने, इसको काट देंगे तो बीस पचे कितना हो जाएगा सौ, नौ पचे कितना हो जाएगा पैंतालीस, यानी पैंतालीस परसेंट, जो कि आपका यही क्वेश्चन में पूछा गया कुल कितना प्रतिशत मिलेगा। तो कितना प्रतिशत मिलेगा दोस्तों, पैंतालीस परसेंट मिलेगा। यही आपका क्या है सही आंसर है, यानी ऑप्शन नंबर चार आपका मैच हो गया। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में तीन टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मैंने तीनों टाइप के क्वेश्चन को आपसे आपको समझा दिया। अब आपको एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन पूछेगा उसके हिसाब से जवाब आप दे सकते हैं। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन की ओर प्रदर्शित करते हैं। next क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुके हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। यह भी क्वेश्चन बहुत अच्छी क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर भी एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। लिखिए गए है निम्न में से स्टार के स्थान पर क्या होगा, यानी स्टार के स्थान पर कौन सा मान आएगा, यही आपसे दोस्तों पूछे जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि स्टार के स्थान पर कौन सा मान आएगा। यहाँ पर समझते हैं वन बाय वन करके। तो यहाँ पर दोस्तों आप एक चीज़ बताइए, इस स्टार के स्थान पर क्या आएगा। स्टार के स्थान पर दोस्तों बता दें जीरो से लेकर नाइन तक आएगा, जीरो से लेकर नाइन तक आएगा, जीरो से लेकर नाइन तक, मतलब जितने भी स्टार है सभी पर जो है जीरो से लेकर नाइन तक आएगा। तो सबसे आसान सा उपाय है सॉल्विंग द ऑप्शंस. किससे बनाएंगे दोस्तों, सॉल्विंग द ऑप्शन, ऑप्शन से बनेगा। तो कैसे बनेगा ऑप्शन से, आइए यहाँ पर सीखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, सभी का स्टार के जगह पर कोई भी मान को प्लेस कर दें, यानी या तो एक को प्लेस कीजिए, चार को प्लेस कीजिए, पाँच को प्लेस कीजिए, या तो तीन को प्लेस कीजिए। सभी का मान को यहाँ पर प्लेस करना है और सभी को पकड़कर जोड़ दीजिए। तो देखिए कि सभी को अगर हम जोड़ते हैं तो यहाँ पर कितने हो जाएंगे दोस्तों, एक, यानी कि ये हो जाएंगे कितने इकतीस, ये हो जाएंगे इकतीस और ये हो जाएंगे दोस्तों चौदह और ये हो जाएंगे दोस्तों इकहत्तर, यानी इकहत्तर, चौदह और इकतीस को जोड़ते हैं तो यहाँ पर दोस्तों नहीं आएगा one fifty two, one fifty two नहीं आएगा। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, दूसरा ऑप्शन लगाते हैं, दूसरा ऑप्शन लगाते हैं यानी कि चार, यहाँ चार लिखते हैं, यहाँ चार लिखते हैं और यहाँ भी चार लिखते हैं। तो ये कितने हो जाएंगे दोस्तों चौंतीस, और ये क्या हो जाएगा चौवालीस, और ये हो जाएगा चौहत्तर।
जब चौंतीस, चौवालीस और चौहत्तर को जोड़ेंगे तो कितना आएगा 152 और पहले से मौजूद है 152। यह क्या हो गया, प्रूफ हो गया। अतः हम कह सकते हैं स्टार बराबर कितना हो जाएगा 4। यही आपका क्या है सही रिजल्ट है, जो ऑप्शन नंबर 2 हमारा मैच हो गया। तो इस प्रकार से आप इस क्वेश्चन को बना सकते हैं आसान ट्रिक से। तो यह Video कैसे लगी दोस्तों नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप SSC RAILWAY BANKING की तैयारी करते हैं और अगर आपको short नोट्स चाहिए, लॉन्ग नोट्स चाहिए तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को हिट करें और जुड़ जाए आने वाला हर प्रकार का Video देखने के लिए। आज का Video का सेक्शन हम यहीं तक रखते हैं। Video कैसे लगी एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जरूर बताइएगा। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं नई Video के साथ।